बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है इसके अंदर हमने locomotion in amoeba, locomotion in jellyfish and earthworm के अंदर डिस्कस करना है। जो Amoeba ये बिलोंग करता है प्रोटिस्ट से, बाकी जो इसके फर्स्ट टू ग्रुप से उसको हमने लास्ट टॉपिक के अंदर डिस्कस करते हैं, जबकि Jelly Fish और Earthworm ये करते हैं बिलोंग करते हैं इनवर्टेब्रेट से। अब जो Amoeba के अंदर वे ऑफ लोकोमोशन होता है ये करता है लोकोमोशन पर सूडोपोडिया के थ्रू। सूडोपोडिया कहते हैं, सूडो का मतलब होता है फॉल्स और फोडिया का मतलब होता है फीट्स। मीन्स कि इनके कोई फीट्स नहीं होते, बल्कि ये खुद ही फीट्स बनाते हैं और खुद डायरेक्शन अपने लोकोमोशन शो करने के बाद इनके फीट्स डिसमिस हो जाते, ख़त्म हो जाते। अगर मैं ड्रा करूं कि ये एक Amoeba है, इसके Amoeba के अंदर फुली साइटोप्लाज्म भरा होता है। जब साइटो इसने अपनी लोकोमोशन स्टार्ट करनी है तो इसने क्या करना है, जिस डायरेक्शन में इसके साइटोप्लाज्म मूव करे तो ये उसी डायरेक्शन में इसने मूव कर जाना है। अगर इस जगह पे इसकी साइटोप्लाज्म की फ्लो ज़्यादा होगी तो इसने इस डायरेक्शन में मूव कर जाना है। अगर इस डायरेक्शन में साइटोप्लाज्म का फ्लो ज़्यादा होता है इसने इस डायरेक्शन में मूव करना है। अगर इस जगह इस तरफ साइटोप्लाज्म का फ्लो ज़्यादा हो तो इसने इस तरफ मूव कर जाना है। मीन्स कि इसका कोई एग्जैक्ट पोजीशन का एग्जैक्ट वे नहीं है, इसने जो एक ऑथेंटिक मेथड है वो अभी तक नहीं डिस्कस किया गया। लेकिन इसके अंदर जो साइटोप्लाज्म की मूवमेंट है, साइटोप्लाज्म के फ्लूइड ने जिस तरफ डायरेक्शन में मूव करना है, इसका पूरा ऑर्गेनिज्म ने, Amoeba ने उसी डायरेक्शन में मूवमेंट अपनी स्टार्ट कर देनी है। अब सूडोपोडिया का प्रोसेस क्या है, फिगर, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन। इसकी जो प्रोजेक्शन होती है ये फिंगर लाइक होती है। ये जिस डायरेक्शन में ये आप फिंगर देख रहे हैं कि इसकी जो प्रोजेक्शन होती है फिंगर लाइक है। It flow in the direction of cytoplasm. इसके अंदर साइटोप्लाज्म फ्लो करता है और ये जो सूडोपोडिया होता है, ये जो Amoeba होता है, ये उस सूडोपोडिया की डायरेक्शन की तरफ फ्लो करता है। Consequently body moves in direction. जिस डायरेक्शन में साइटोप्लाज्म मूव करता है उसी डायरेक्शन में इसकी बॉडी मूव करती है। Exact mechanism still unknown. Means के जो Amoeba का लोकोमोशन का वे है वो अभी तक जो एग्जैक्ट है वो नहीं डिस्कस किया गया, ना ही उसके बारे में हमें ब्रीफली अननोन है, हम नहीं जानते। लेकिन जो आपकी बुक में है वो जस्ट इतना ही डिस्कस किया गया, जो कि शॉर्ट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब जो सेकंड आता है locomotion jelly fish. Jelly fish belong करता है फाइलम निडेरियन से। निडेरियन मीन्स इनकी बॉडी के ऊपर टेंटिकल्स प्रेजेंट होते हैं। इन्होंने क्या करना है, उन टेंटिकल्स के थ्रू अपनी लोकोमोशन शो करनी है। अब जो Jelly Fish होता है इसकी जो बॉडी होती है वो बेल लाइक होती है, इस तरह बेल लाइक, और इसके नीचे टेंटिकल्स प्रेजेंट होता है कोई इस डायरेक्शन में। इसने क्या करना है, इन टेंटिकल्स के थ्रू अपनी लोकोमोशन शो करनी है। इसने सबसे पहले क्या करना है, इसका जो मैकेनिज्म है लोकोमोशन का, मूवमेंट का मैकेनिज्म, इसने सबसे पहले इस बेल को ओपन करना है और वाटर अपने अंदर इंटर कर लेना है। जब इसके अंदर वाटर फिल हो जाएगा तो इसने क्या करना है, इस बेल को क्लोज कर देना, मीन्स कॉन्ट्रैक्ट कर लेना है।
और यहाँ से एक होल कर देना है, सुराख कर देना है। और जो वाटर होगा वो नीचे ज़्यादा प्रेशर के साथ मूव होगा। जब प्रेशर के साथ ज़्यादा वाटर मूव करेगा तो इसने फॉरवर्ड मूव करना, अपवर्ड मूव करना है। Jelly fish is umbrella shaped body called bell. इसकी जो शेप्ड होती है अम्ब्रेला लाइक होती है, जिसको वजह से इसको हम कहते हैं बेल। अब इसका मैकेनिज्म क्या है? Water enter in the bell, water इस बेल के अंदर इंटर होता है, बेल कॉन्ट्रैक्ट। जब वाटर इंटर हो जाए तो इसने बेल को कॉन्ट्रैक्ट कर लेना, मीन्स क्लोज कर लेना। क्लोज करने के बाद इसने यहाँ से करना है होल। जब होल करेगा तो वाटर नीचे फॉरवर्ड ज़्यादा तेज़ी स्पीड से मूव करेगा, जिसकी वजह से हम इसे कहेंगे जेट जेट मूवमेंट। अगर आपने अक्सर देखा हो कि जो मिसाइल्स होते हैं, जब हम उसे ज़मीन से फ़िज़ा में छोड़ते हैं तो उसके एंड वाला पोर्शन, जो पोस्टीरियर पोर्शन, उसके अंदर गैसेस फील्ड की जाती हैं। जब हम उसे फ़िज़ा में छोड़ते हैं तो गैसेस का जो प्रेशर डाउनवर्ड होता है, जिसकी वजह से उसने अपवर्ड मूवमेंट करते हैं। इसी वजह से जो पानी के अंदर इसका जो प्रेशर होता है पानी का डाउनवर्ड होता है और इसने Jelly Fish ने अपवर्ड मूव करना है। इसको हमने उसी जेट के साथ बिलोंग किया कि इसकी जो locomotion है उसी जेट के साथ। Water is forced out like a jet. Water एक जेट की तरह उसकी बॉडी से बाहर मूव करता है। जब वाटर बाहर मूव करता है, animals wave forward, animals forward move करता है। This movement is called jet propulsion. इस मूवमेंट को हमने जेट प्रोपल्शन का नाम दिया। अब ये इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन अक्सर एग्जामिनर घुमाने के लिए पूछ लेता है, डिफाइन जेट प्रोपल्शन मूवमेंट। तो जेट प्रोपल्शन मूवमेंट हम locomotion in jellyfish, jelly fish की मूवमेंट को जेट प्रोपल्शन मूवमेंट कहते हैं। अब जो थर्ड आता है वो आता है locomotion in earthworm. Earthworm की बॉडी के अंदर सेगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं। अर्थ माउंट, Earthworm की जो बॉडी होती है वो सेगमेंटेड होती है। अगर मैं ये ड्रा करूँ कि ये एक Earthworm है तो इसकी बॉडी के अंदर डिफरेंट सेगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं और इसने जो locomotion स्टार्ट करने, जो मूवमेंट शो करनी है वो दो चीज़ से मिलकर, एक मसल्स के थ्रू और दूसरा सेटा। सेटा कहते हैं इसके फीट्स को और मसल्स जो इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। इसके अंदर दो किस्म के मसल्स प्रेजेंट होते हैं, एक लॉन्गिट्यूडनल मसल्स और जो सेकंड होता है वो सर्कुलर मसल्स। लॉन्गिट्यूडनल मसल्स इसकी लेंथ के लॉन्ग होते हैं और सर्कुलर मसल्स इसकी विड्थ के लॉन्ग होते हैं। Earthworm show according like movement, movement के थ्रू अंदर इसके अंदर सेट इन्वॉल्व होता है और मसल्स इन्वॉल्व होते हैं। मसल्स दो तरह के, एक लॉन्गिट्यूडनल मसल्स, सर्कुलर मसल्स, और जो सेट होते हैं इसके फीट्स होते हैं। जब इसने मूवमेंट स्टार्ट करनी है, अगर मैं ड्रा करूं कि ये एक Earthworm है जो अभी तक नॉर्मल पोजीशन में है, Earthworm नॉर्मल पोजीशन के अंदर है। जब इसने मूवमेंट स्टार्ट करनी है तो इसके यहाँ पे फीट प्रेजेंट होते हैं, एंटीरियर एंड पे भी जिसको हमने सेटे का नाम दिया, और पोस्टीरियर एंड पे भी फीट्स प्रेजेंट होते हैं जिसे हम सेटे कहते हैं, जो कि इसके ज़मीन के साथ, सॉइल के साथ ज़्यादा एंचुरिंग करने के लिए, ज़्यादा फिक्सिंग करने के लिए ये सेटे होते हैं। जब इसने मूवमेंट स्टार्ट करनी है, जब इसने अपनी locomotion स्टार्ट करनी है, तो इसने क्या करना है, सबसे पहले अपने पोस्टीरियर जो सेटे है इसको पुल करना है और यूँ मूव यहाँ से उठा के इस सेटो को इस जगह पे ले आना। नॉर्मल कंडीशन के अंदर जो Earthworm का साइज़ होता है वो लॉन्ग होता है और थिन होता है, पतला होता है। जब इसने अपनी लोकोमोशन, जब इसने अपनी मूवमेंट स्टार्ट करनी है तो सबसे पहले इसने अपने सेटो को ज़मीन के साथ अटैच कर लेना है। जब इसने अपने सेटो को ज़मीन के साथ अटैच कर लिया, अब इसने लोकोमोशन स्टार्ट करनी है तो इसने क्या करना है, ये पोस्टीरियर सेटो को उठाना है, उठा के यहाँ पे ले आना है। जब ये यहाँ पे ले गया तो इसके जो लॉन्गिट्यूडनल मसल्स हैं ये कॉन्ट्रैक्ट हो गए और सर्कुलर मसल्स ये रिलैक्स हो गए। जब लॉन्गिट्यूडनल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट हुए, सर्कुलर मसल्स रिलैक्स हुए, तो इसकी जो बॉडी हुई वो तो शॉर्ट होगी और इसकी जो डायरेक्शन है, इसने जो मूवमेंट है वो फॉरवर्ड स्टार्ट कर दिए। Setae on lower side anterior side, जो सेटे लोअर साइड पे प्रेजेंट होते हैं, come out anchor and hold इस एंड का बाहर निकल होते हैं और इस एंड को होल्ड कर लेते हैं। Finally longitudinal muscles contract, longitudinal muscles contract होते हैं और सर्कुलर मसल्स रिलैक्स हो जाते हैं। जब लॉन्गिट्यूडनल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट और सर्कुलर मसल रिलैक्स होते हैं तो बॉडी क्या होता है, शॉर्ट्स होती है और फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव कर लेती है। अब यहाँ पे इसने डायरेक्शन अपनी स्टार्ट की, मूवमेंट स्टार्ट की। अब ये अगर मैं कहूँ कि ये एक, ये एक Earthworm है, तो इसने जब डायरेक्शन यहाँ से इसने उठाए यूँ ले आया। अब क्या करना है, ये जो पोस्टीरियर एंड है इसको इसने अपने ज़मीन के ये, ये जो सेट है इसको अब ज़मीन के साथ अटैच रखना है और एंटीरियर एंड वाले सेटे को उठाना है और उठा के यूँ यहाँ पे लेके आना है, इस जगह आगे लेके आना है। अब इसने क्या करना है, अब इस जगह पे इसका साइज़ कुछ इस तरह का बन गया, मीन्स कि लॉन्गिट्यूडनल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट हो गए और सर्कुलर मसल रिलैक्स हो गई, ये जो आप देख रहे हैं। अब इसने क्या करना है, यहाँ से अब ये दोबारा इस शेप में आना है। इस शेप में आने के लिए इसने क्या करना है, अपने लॉन्गिट्यूडनल मसल्स को अगेन रिलैक्स करना है और सर्कुलर मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करना है। और ये जो सेट है पहले इस जगह पे था, इसको उठा के, ये इंटीरियर वाला सेट है, अब इसको उठा के आगे रखना है और पीछे वाले को वहीं रखेगा, जिसकी वजह से अब इसकी मूवमेंट आगे स्टार्ट हो जाएगी। अब जो पोस्टीरियर एंड वाले सेट है उन्होंने बाहर निकलना, come out and fix the animal on ground, इन्होंने बाहर निकल कर अब ज़मीन के साथ अटैच हो जाना है। सर्कुलर मसल्स कॉन्ट्रैक्ट हो जाएंगे और लॉन्गिट्यूडनल मसल्स रिलैक्स हो जाएंगे। जब सर्कुलर मसल्स कॉन्ट्रैक्ट और लॉन्गिट्यूडनल मसल रिलैक्स हो गए तो इसकी जो बॉडी हो जाएगी वो ठीक थिन हो जाएगी, पतली हो जाएगी और लॉन्ग हो जाएगी। इस तरह Earthworm जो होता है प्रैक्टिकल मूवमेंट, पार्टिकल मूवमेंट के अंदर मूव करता है। मीन्स के जो हमारे मसल बॉडी के अंदर जो मूवमेंट ऑफ नर्व इम्पल्स होते हैं उसकी तरह इसने मूवमेंट अपनी करनी होती है। आज हमारा locomotion amoeba jelly fish earthworm complete हो गया। अभी तक के लिए इतना, इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।